नमस्कार, आप देख रहे हैं Tpv News और मैं हूं आपके साथ इंदु राठौड़। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे और नजर डालेंगे आज की कुछ अहम खबरों पर। खबर Hanumangarh से है, जहां नगर परिषद की ओर से जंक्शन स्थित राजीव गांधी स्टेडियम में जिले की पहली तीरंदाजी रेंज का लोकार्पण जिला कलेक्टर नथमल डिडेल और Rajasthan जूडो एसोसिएशन के प्रदेश कोषाध्यक्ष तरुण विजय ने किया। इस अवसर पर जिला खेल अधिकारी, तीरंदाजी कोच, जिला तीरंदाजी संघ अध्यक्ष समेत सदस्य, खेल प्रेमी और खिलाड़ी मौजूद रहे। तीरंदाजी रेंज के लोकार्पण के बाद अतिथियों की ओर से नौ से चौदह वर्षीय आयु वर्ग के खिलाड़ियों की जिला स्तरीय तीरंदाजी प्रतियोगिता का शुभारंभ भी किया गया।
आज Hanumangarh के इस जिला स्तरीय स्टेडियम में नगर परिषद की तरफ से तरफ से बहुत ही अच्छी तीरंदाजी की इस रेंज का निर्माण किया गया है और तरुण विजय जी हमारे जिला खेल अधिकारी, तीरंदाजी के अध्यक्ष, जो एसोसिएशन के अध्यक्ष और पदाधिकारी हैं, इनकी उपस्थिति में इसका उद्घाटन किया गया और जिला स्तरीय प्रतियोगिता का भी शुभारंभ किया गया। यहाँ के खिलाड़ियों में उत्साह है और नए नए खिलाड़ी समय के साथ जुड़ते आ रहे हैं। मेरा ये मानना है कि युवाओं को नशाखोरी जैसी कुप्रवृत्ति से दूर रखने के लिए खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन करना और उनका खेलों की तरफ झुकाव करना बहुत जरूरी है। ये माननीय डी सी साहब के मार्गदर्शन में मेरी प्राथमिकता भी रहेगी और आने वाले दिनों में नए खेल, नए मैदान और नई जगहों का हम लोग विकास करेंगे।
Jodhpur पुलिस कमिश्नरेट की प्रतापनगर थाना पुलिस ने चोरी के एक मामले का चौबीस घंटे के भीतर ही खुलासा करते हुए दो चोरों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि चौपासनी रोड मार्बल और टाइल्स की दुकान के संचालक ने रिपोर्ट दर्ज करवाई थी। उन्होंने बताया था कि किसी ने उनके गले से पंद्रह हजार रुपए नकदी चुरा ली थी, जिस पर मामले को गंभीरता से लेते हुए टीम का गठन कर चोरों की तलाश शुरू की गई थी।
पुलिस थाना प्रतापनगर पर प्रार्थी राजू राम ने रिपोर्ट दी थी कि उनकी मिर्दा फार्म हाउस के पास चौपासनी रोड वहां पर एक मार्बल व टाइल्स की दुकान है और दिन में करीबन ग्यारह बजे जब वो दुकान में ग्राहकों को सामान दिखा रहे, रहे थे, उसी दरमियान उनका पाँच मिनट के लिए नज़र चूकी और काउंटर पे रखा लोहे का गल्ला और पंद्रह हजार राशि की चोरी करके कोई अज्ञात व्यक्ति चुरा कर ले गए, जिस पर पुलिस थाना प्रतापनगर द्वारा घटना को गंभीरता से लिया गया और एक विशेष टीम का गठन करके ऐसे शातिर नकबजनों पर नजर रखी गई। और इसी क्रम में आज पुलिस थाना प्रतापनगर द्वारा सोहिल पुत्र फरीद मोहम्मद निवासी संजय सी कॉलोनी और सलमान उर्फ सोनूड़ा निवासी संजय सी कॉलोनी काली टंकी प्रतापनगर, इन दोनों शातिर नकबजनों को और गिरफ्तार किया गया है और वारदात में प्रयुक्त टैक्सी और और जो गल्ला चोरी हुआ है उसको बरामद किया गया है और माल मसरूका बरामद किया जा रहा है और अनुसंधान जारी है।
Jodhpur शहर के मंडोर थाना क्षेत्र में चोरी का एक मामला सामने आया है। यहाँ एक मकान के ताले तोड़ चोर नकदी और जेवरात चुरा ले गए। मकान मालिक ने बताया कि वह घर से बाहर गए थे, इस दौरान चोरों ने घर पर धावा बोल दिया। इस दौरान चोर जेवरात और नकदी पार करके ले गए। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।
टोल नाका पर सात आठ तोला सोना और पैंतीस अड़तीस हजार पैसे, एक मोटरसाइकिल और पैंतीस तोला चांदी। अज्ञात हम बाहर जा रखे थे घर से रात के करीबन नौ बजे के बाद में।
आप कहीं शादी समारोह में गए थे?
हाँ, बाहर जा रखे थे।
कितने पैसे ले गए?
ये अड़तीस हजार लमसम, सोना सात आठ तोला।
सोना कितना?
Jodhpur महिला पीजी महाविद्यालय कमला नेहरू नगर में एक दिवसीय रोजगार प्रशिक्षण सेमिनार का आयोजन किया गया। रोजगार प्रशिक्षण सेमिनार महाविद्यालय की एस ओ डी निशी माथुर की अध्यक्षता में आयोजित हुआ। रोजगार प्रशिक्षण सेमिनार में छात्राओं ने बढ़ चढ़कर भाग लिया और रोजगार प्राप्त करने हेतु अपना रजिस्ट्रेशन करवाया।
मेरा नाम मानवी है, मैं बीकॉम फाइनल ईयर से हूँ। ए you skill द्वारा प्रोग्राम किया गया है। ये हमें बैंकिंग सेक्टर के लिए इस बैंकिंग सेक्टर के लिए सब कुछ बताया गया है कि हम आगे कैसे बैंकिंग सेक्टर में जॉब वगैरह कर सकते हैं। इन्होंने पूरी बैंकिंग सेक्टर की नॉलेज दी है और इससे हम आगे अपनी करियर में कैसे आगे बढ़ सकते हैं।
कर्नाटक में बजरंग दल कार्यकर्ता की हत्या के विरोध में संगठन के कार्यकर्ताओं ने देश भर में उग्र प्रदर्शन किया। उसी कड़ी में Jodhpur विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल महानगर के द्वारा पावटा चौराहे पर कड़ा विरोध कर जिहाद का पुतला जलाकर अतिरिक्त जिला कलेक्टर को राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन सौंपा गया है। कार्यकर्ताओं ने हत्यारे को फांसी की सजा देने की मांग उठाई है।
उसमें न्याय मिलना चाहिए, सबसे बड़ा है पूर्णता न्याय मिलना चाहिए। न्याय के लिए है। ऐसा अधर्म का काम हिंदू संस्कृति में नहीं होता है। बहुत बड़ी सरकार से विनम्र निवेदन है कि न्याय मिले और उन हत्यारों को फांसी दी जाए।
हिजाब के पहनने का विरोध करने के लिए जो बजरंग दल के कार्यकर्ता ने विरोध किया हर्ष, उसका कत्ल कर दिया गया। आज देश के अंदर ड्रेस कोड तो होना ही चाहिए। अगर कॉलेजों में, स्कूलों में, सेना में, पुलिस में, सारे संस्थाओं में अगर ड्रेस कोड नहीं होगा तो देश नहीं चल सकता। आज अगर सब अपने अपने कपड़े अपने अपने तरीके से आएंगे तो देश चल नहीं सकता। आज अगर स्कूल कॉलेजों में हिजाब पहनने के लिए अगर मना किया गया तो इसमें कोई धर्म की बात नहीं आती है। आज राष्ट्र पहले है, धर्म बाद में आता है। आज जो लोग धर्म को पहले ले रहे हैं उनको जहाँ पे उनका धर्म का काम होता हो वहां जा सकते हैं। इस देश में राष्ट्रीयता पहले होनी चाहिए, धर्म बाद में होना चाहिए।
भरतपुर के कामां में चोरों का दुस्साहस बढ़ता ही जा रहा है, जहां अज्ञात चोरों ने हनुमान मंदिर को निशाना बनाया। रात में मंदिर में लगे इन्वर्टर, बैटरी और नकदी चोरी कर ले गए। उसके बाद मंदिर के पुजारी ने ढिलावटी पुलिस चौकी को इसकी सूचना दी। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है। राजसमंद में कुमारिया कस्बे के मालियों की बाड़ी मोहल्ले में एक मासूम बालिका को स्वान ने नोच लिया। घायल बालिका को उसके परिजन कुमारिया चिकित्सालय ले गए, जहां पर कोई चिकित्सा कर्मी उपलब्ध नहीं होने और मौके पर कोई भी एम्बुलेंस नहीं होने से बाइक से ही मासूम को अस्पताल पहुंचाया, जहां पर मासूम के सिर पर बीस टाके लगाए गए। परिजनों का आरोप है कि वहां उपस्थित चिकित्सा कर्मियों ने पीड़ित परिवार से काफी बुरा बर्ताव किया, जिससे मासूम के परिवारजनक काफी ज्यादा आहत हुए हैं। नैनवा में कांस्टेबल को आमजन की मदद पर सम्मानित किया गया। बता दें कि ग्यारह वर्षीय बालक को गंभीर बीमारी होने पर ए बी पॉजिटिव रक्त की आवश्यकता पड़ी, जिसकी सूचना मिलने पर लोकेश कुमार पुलिस अधीक्षक बूंदी ने बिना देर की मानवता का परिचय देते हुए रक्तदान कर बीमार बालक का जीवन बचाया, जिस पर प्रशंसा पत्र देकर उन्हें सम्मानित किया गया। खबर कोटा से है, जहां पंद्रह वर्षीय नाबालिग स्कूली छात्रा की हत्या के आरोपी गौरव को पॉक्सो कोर्ट में पेश किया गया है। बता दें कि न्यायाधीश ने आरोपी को छह दिन के रिमांड पर भेजने का आदेश दिया है। फिलहाल के लिए इतना ही। तब तक के लिए देखते रहें Tpv News.